देखिए, वो Swami Prasad Maurya जी अपना संतुलन, दिमागी संतुलन या मानसिक संतुलन खो बैठे हैं। वो संविधान को नहीं मानते हैं। संविधान को मानते तो इस तरह की बयानबाजी नहीं करते।
अब PDA गठबंधन क्या क्या होगा? 5 राज्यों में चुनाव, तो जो गठबंधन थी उसका स्थिति डामाडोल हो गई, कहीं ना कहीं अलग अलग चुनाव लड़ लिए सब लोग।
देखिए, जो PDA का नारा दे रहे हैं वो गठबंधन नहीं है, वो ठगबंधन है। जनता को ठगने वाले लोग इकट्ठा हुए हैं अपनी जान बचाने के लिए, सरकार बनाने के लिए नहीं, जान बचाने के लिए। सरकार बन जाएगी तो हम लोग ईडी सीबीआई से बचे रहेंगे, इस नाते ये लोग परेशान हैं।
कल विश्व कप का मैच है, क्या कहेंगे? कई काफी दिनों बाद इंडिया फाइनल में पहुंची और मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से।
देखिए, अब तक इंडिया की टीम ने एक इतिहास रचा है, लगातार जीत हासिल करते जा रहे हैं और इस बार विश्व कप भी जीत करके इंडिया की टीम दिखाएगी।
क्या कुछ कार्यक्रम है? और
कि Basti में दो घटनाएं हुई हैं, दो उसमें अलग अलग हत्या हो गई है, एक रवि राजभर की और एक रिंकू राजभर की। तो उन्हीं का दरवाज़ा करने के लिए आज हमको उधर जाना है।
यहाँ जो हत्या हुई, पता चला कि आपका समर्थक था वो लड़का और हराने जिताने को लेकर विवाद हो गया और इस तरीके की घटना हो गई, क्या कहेंगे? ठाकुरों ने मार दिया।
नहीं, देखिए, अब इस तरह की घटना की हम निंदा करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। लोकतंत्र है, लोकतंत्र में सब लोग स्वतंत्र हैं अपनी अपनी बात कहने के लिए, और इस तरह की घटनाएं नहीं होनी चाहिए।
आज अखिलेश यादव जी का एक बयान आया है कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज खत्म हो गया है।
जब उनके राज में, जब वो खुद मुख्यमंत्री थे तो शायद भूल गए कि मुजफ्फरनगर में जो दंगा हुआ उन्हीं की सरकार में हुआ था। उनकी सरकार में दंगे होते थे, कर्फ्यू लगते थे, और योगी जी की सरकार में दंगे और कर्फ्यू नहीं है, इस नाते उनको लग रहा है कि कानून का राज नहीं है। उन्हीं की सरकार में प्रदेश की जनता ये कहती थी कि गुंडों की सरकार है। गुंडों की सरकार के नाम से समाजवादी पार्टी की सरकार जब अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे तब लोग जानते थे।
आप कब तक मंत्री बनने की घोषणा करने जा रहे हैं? कब तक शपथ लेने जा रहे हैं?
देखिए, ज्यों मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो उसमें शामिल होंगे।
और बीच में आपका बयान आया था 2-3 दिन के अंदर
नहीं, ऐसा मैंने कोई बयान नहीं दिया। एक बयान मैंने दिया था कि 7 तारीख को हम बताएंगे कि कब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, बात कर लेंगे दिल्ली। तो दिल्ली के लोग, मध्य प्रदेश, ये जो 5 राज्यों के चुनाव है उसमें लोग व्यस्त हैं, अब खाली हो गए हैं, अब उनसे बात करेंगे। इतना जरूर है कि जब भी मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो उस विस्तार में हम आपकी नज़र में आएंगे।
कांग्रेस नेता जो आचार्य प्रमोद कृष्णम है वो लगातार मंदिर और श्री राम मंदिर को लेकर बयान दे रहे हैं, क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, लंबे समय से भगवान राम को मानने वाले लोगों के जो आस्था थी कि मंदिर बने, तो वो मंदिर का निर्माण भी लगभग पूरा होने की कगार पे है। 22 जनवरी को उसका उद्घाटन होना है, तो वो भी तो मानते हैं भगवान राम को।
तो बयानबाजी फिर क्यों कर रहे हैं, राजनीति चल रही है अभी भी।
नहीं, वो ऐसा बयान तो हमने उनका नहीं सुना है। हाँ, ये उन्होंने जरूर कहा है कि हमारी पार्टी में कुछ लोग हैं जो राम विरोधी हैं, ये बात मैंने सुना है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।